नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा, आप देख रहे हैं medicine king. फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले स्नीजी टैबलेट के बारे में। इस टैबलेट के क्या यूजेस, क्या साइड इफेक्ट हैं, आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कब और कौन सी कंडीशन के लिए कर सकते हैं, उसके बारे में इस वीडियो में हम प्रॉपर जानकारी लेने वाले हैं। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, क्योंकि जो वीडियो हम इस पर अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे स्नीजी टैबलेट की ब्रांडिंग है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। फ्रेंड, इस प्रोडक्ट को बनाती है कैडला, जैसा कि आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। फ्रेंड, ये एक बहुत मशहूर ब्रांड है, बहुत ही सालों से ये मार्केट में अवेलेबल है, बहुत ही अच्छे तरह से ये बिक रहा है। चलिए आप बात कर लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो कंटेंट यहाँ पर आप देखेंगे पैरास्टामोल और फेनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनामाइन मैलेट। तो इसमें चार पांच ये कंटेंट है, ये सभी एंटी कोल्ड के लिए है दोस्तों। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके एमआरपी के बारे में। तो एमआरपी यहाँ पर आप देख सकते हैं तीस रुपये इसका एमआरपी है और ये इजीली आपको किसी भी केमिस्ट पे मिल जाएगा। चलिए आप बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में, कौन कौन सी कंडीशन में आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ज़्यादातर इसको वही पेशेंट इस्तेमाल कर सकते हैं जिनको रनिंग नोज़ ज़्यादा रहता है, जैसे कि एंटी कोल्ड के लिए सबसे बेस्ट टैबलेट है ये। सर्दी, खांसी, जुकाम या नाक का बहना, तो सबसे अच्छी टैबलेट ये मानी गई है। और इसके इस्तेमाल के बारे में हम बात करेंगे, जैसे कि हल्का बुखार आना, बुखार के साथ साथ सर्दी या पराग एलर्जी या पराग इन्फेक्शन, तो इस कंडीशन में भी आप स्नीजी टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके इस्तेमाल जैसे कि हल्का फुल्का फ्लू हो जाता है हर एक मौसम में, जैसे कोल्ड मौसम में, जो विंटर का मौसम है, इस मौसम में ज़्यादातर फ्लू होता है, तो उस कंडीशन के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जिनकी आंखों में से जलन होती है और बार बार पानी रिसता है आंखों में से, तो उस कंडीशन के लिए भी स्नीजी टैबलेट बहुत ही अच्छे फ़ायदेमंद करती है। और किस इस्तेमाल जैसे कि गले में दर्द या फिर खांसी हल्की हल्की आना या कान का बहना या कान में दर्द होना, तो इस कंडीशन में भी आप स्नीजी टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड, किसी भी तरह का आपका फ्लू हो, कोल्ड हो, सर्दी खांसी, तो आप ये इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा रिजल्ट देखा गया है। इसके डोजेस हम बता देते हैं आपको। तो एक एक टैबलेट सुबह शाम लेनी है खाना खाने के बाद, मैक्सिमम आप तीन दिन तक लें तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसका मिलेगा। चलिए आप बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के ऊपर कि आप इस टैबलेट को अगर लेते हैं तो आपको क्या नुकसान हो सकते हैं। अगर इस टैबलेट को लेंगे आप तो उल्टी आ सकती है आपको, कई बार मितली भी आ सकती है, और या फिर आपको निद्रा में मतलब सुस्ती सी लगेगी, ऐसे लगेगा सिर चकराएगा, या फिर चक्कर आ सकते हैं, या धड़कन का तेज़ होना, तो इस प्रकार के आपको इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट दिख सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे इसके यूजेस और साइड इफ़ेक्ट। और आपको ये वीडियो कैसा लगा, बिना डॉक्टर के दोस्तों कोई भी दवा या इंजेक्शन का बिल्कुल इस्तेमाल ना करिएगा, क्योंकि ये आपके लिए हानिकारक हो सकता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, शेयर भी करिएगा। जय हिंद।